आज की इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि आप अपने बैंक ऑफ बड़ौदा के बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट किस तरह से पीडीएफ फाइल में डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपका बैंक ऑफ बड़ौदा में अकाउंट है और आप अपने अकाउंट का स्टेटमेंट एक महीने से लेकर पूरे एक साल का डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस वीडियो में आपको मैं स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस दिखाने वाला हूं कि किस तरह से आप अपने बैंक ऑफ बड़ौदा के अकाउंट का स्टेटमेंट डाउनलोड करेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बैंक ऑफ बड़ौदा के बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से बैंक ऑफ बड़ौदा का mobile banking application BOB world install कर लेना है। उसके बाद इसे ओपन करके इसमें आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है। BOB World application में किस तरह से रजिस्ट्रेशन करते हैं इस पर हमने ऑलरेडी डिटेल वीडियो बना दिया है, उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उस वीडियो को देखकर आप आसानी से इसमें रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस जैसे ही आपका कंप्लीट हो जाता है तो उसके बाद आप इसमें लॉगिन हो जाएंगे। लॉगिन होते ही एप्लीकेशन का होम इंटरफेस कुछ इस तरीके का डिस्प्ले होगा। चलिए अब बात करते हैं कि यहाँ से आप किस तरीके से अपने अकाउंट का स्टेटमेंट डाउनलोड करेंगे। तो इसके लिए सबसे नीचे राइट कॉर्नर में यहाँ मोर के ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके सामने कई सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। यहाँ एक्सप्लोर के अंदर आपको रिक्वेस्ट सर्विसेज का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ सर्टिफिकेट एंड स्टेटमेंट में आपको Account Statement का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, सिंपली इस पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपके सामने कुछ इस तरह का पेज ओपन होगा। यहाँ पर आपको अपने बैंक अकाउंट का नंबर देखने को मिल जाएगा। उसके बाद नीचे यहाँ फ्रॉम और टू में आप किस डेट से किस डेट का स्टेटमेंट डाउनलोड करना चाहते हैं वो डेट यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। फॉर एग्जांपल अगर आपको एक महीने का स्टेटमेंट डाउनलोड करना है तो पहले यहाँ फ्रॉम में जिस डेट से आपको स्टेटमेंट चाहिए वो डेट सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि यहाँ पर हमें 10 जुलाई से 10 अगस्त का स्टेटमेंट डाउनलोड करना है तो पहले यहाँ फ्रॉम में 10 जुलाई 2023 सिलेक्ट करके ओके करेंगे। उसके बाद यहाँ टू वाले सेक्शन में जाएंगे और यहाँ 10 अगस्त 2023 सिलेक्ट करके ओके कर देंगे। इसी तरह से आप मैक्सिमम 12 महीने का स्टेटमेंट के लिए यहाँ से रिक्वेस्ट कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपको 1 अगस्त 2022 से लेकर 31 जुलाई 2023 तक का स्टेटमेंट डाउनलोड करना है, यानी पूरे एक साल का आपको स्टेटमेंट चाहिए तो फ्रॉम में 1 अगस्त 2022 पहले सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद टू में 31 जुलाई 2023 सिलेक्ट कर लेंगे।
डेट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ ईमेल स्टेटमेंट के ऑप्शन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपके बैंक अकाउंट में जो रजिस्टर्ड ईमेल आईडी होगा उस पर बैंक की तरफ से आपका स्टेटमेंट सेंड कर दिया जाएगा। फिलहाल हमें 10 जुलाई से 10 अगस्त यानी एक महीने का स्टेटमेंट चाहिए, तो यहाँ पर हम ये डेट सेलेक्ट कर लेते हैं। डेट सेलेक्ट करने के बाद सिंपली ईमेल स्टेटमेंट पर क्लिक कर देंगे, इसे स्किप करेंगे और उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ आप देख सकते हैं email send successfully, your account statement request has been accepted and statement will be email to your registered email ID. यानी हमारे बैंक अकाउंट में जो ईमेल आईडी रजिस्टर्ड है उस पर हमें स्टेटमेंट सेंड कर दिया गया है। इसे डन कर देंगे और उसके बाद आपको अपना वो ईमेल आईडी ओपन कर लेना है जो आपके बैंक अकाउंट में रजिस्टर्ड है। हमने अपना रजिस्टर्ड ईमेल आईडी ओपन कर लिया है। चलिए यहाँ पर हम अपने मेल को एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं। रिफ्रेश करते ही यहाँ पर आप देख सकते हैं बैंक ऑफ बड़ौदा की तरफ से हमारे बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट आ चुका है। इस मेल को ओपन करने के बाद स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर इस तरह से आपके स्टेटमेंट का पीडीएफ फाइल शो करेगा, जिसे आप यहाँ डाउनलोड वाले बटन पर क्लिक करके इसे डाउनलोड कर लेंगे। यहाँ पर हमारा फाइल डाउनलोड हो चुका है तो इसे ओपन करेंगे। ओपन करते ही इस तरह से आपका PDF file password protected show करेगा। तो यहाँ पर इसका जो पासवर्ड होगा वो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर रहेगा। तो सिंपली यहाँ पर आप अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर इंटर कर देंगे। उसके बाद इस तरह से आपका स्टेटमेंट पीडीएफ फाइल में ओपन हो जाएगा, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। जितने मंथ का भी स्टेटमेंट के लिए आपने रिक्वेस्ट की होगी उतने मंथ का स्टेटमेंट बैंक की तरफ से आपको इस तरह से ईमेल के थ्रू सेंड कर दिया जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप बैंक ऑफ बड़ौदा के बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट डाउनलोड कर सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें।